सबसे पहले विनय कुमार सिंह जी, तुर्क वर्सेस पठान, बीजेपी अब इस एंगल को ले आई है। वो तो कह रहे हैं कि सर्वे की लड़ाई है ही नहीं, ये तो समाजवादी पार्टी के ही दो पक्ष हैं, एक तुर्क और एक पठान, सांसद और विधायक, दोनों आपस में लड़ रहे हैं। दोनों के समर्थकों ने हिंसा की और दोनों के समर्थकों ने ही एक दूसरे पर गोलियां चलाई, पत्थर चलाए, जिसमें चार पठान मुस्लिम युवक मारे गए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की एक सोची समझी रणनीति के तहत एक नफरत की राजनीति है जो लोगों को बांटना चाहती है। ऐसा कुछ नहीं है वहां पर। वहां पर सीधी सी बात है कि वहां पर एक बार जब सर्वे हुआ था तो दोबारा अगर आप सर्वे करने के लिए जा रहे हैं तो बैठ के बातचीत किए होते, लेकिन सर्वे करने के लिए जब एक बार रात में पहुंचते हैं तो कहते हैं कि रात में पहुंचे, हमें ठीक से सर्वे नहीं कर, तो चोरों के तरह से रात में जाने की आवश्यकता नहीं थी। लोगों के बीच में बातचीत करके जाते। और किसने सर्वे से रोका है? पहले भी सर्वे हुआ, किसी ने नहीं रोका है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी दंगा कराना चाहती थी और जिन बच्चों की हत्या हुई है, ये सीधी सी बात है, ये हत्या हुई है। भारतीय जनता पार्टी के सरकार में प्रशासन के द्वारा उन बच्चों की हत्या की गई है, गोली मारी गई है, सीधा सा गोली मारा गया है, इसमें और कोई एंगल नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का फेलोर है जो आज कुदरती में चाहे उत्तर प्रदेश में उपचुनाव में हुआ है, वह भारतीय जनता पार्टी का तांडव सबने देखा है, किस तरह का चुनाव हुआ है, किस तरह से चुनाव कराया गया है। तो उसको कहीं न कहीं उससे दूर हटने के लिए उसने इस तरह का षड्यंत्र रचा है। और भारतीय जनता पार्टी तो दंगाइयों की पार्टी रही है, आज से रही है। दंगाओं दंगाइयों के दहलीज पर पनपी हुई, उसकी दहलीज पर पनपी हुई एक पार्टी है, उसका जन्म ही दंगा से हुआ है। तो दंगा इनके लिए कोई नई बात नहीं है। यह जो है सौहार्दपूर्ण वातावरण उत्तर प्रदेश में बनाना नहीं चाहते। इनके नफरत की दुकान अभी लोकसभा जो चुनाव हुआ है, जनता ने दिखाया है कि कैसे बंद की जाती है। आज उसी का छटपटाहट है, जिस तरह का तांडव, जिस तरह से इन लोगों ने हरकत उपचुनाव में किया है, उसके बाद भी जनता ये चीज जान चुकी थी। उसके बाद इन्होंने जो है दंगा कराया, इन्होंने हिंसा कराया और इस तरह का आगे का भी षड्यंत्र इनका चलता रहेगा, लेकिन जनता जानती है। पी डी ए एकजुट है। मैं आपको बता दूं, चाहे पिछड़ा हो, दलित हो, अल्पसंख्यक हो, शोषित हो, वंचित हो, वह एकजुट है। इनको बांट नहीं सकते। ये बांटने का जो प्रयास है, तो तुर्क और जो पठान का जो एक अलग षड्यंत्र ये रच रहे हैं, ये सफल होने वाला नहीं है। उत्तर प्रदेश के अंदर इनकी नफरत की दुकान जो है वो बंद होगी। जो भारतीय, जो समाजवादी पार्टी की एक जो है सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने का जो प्रयास है, जो मोहब्बत का एक पैगाम है वह जारी रहेगा।
ठीक है,
भारतीय जनता पार्टी के नफरत की दुकान को बंद किया जाएगा।
कौशल कांत जी, आप लोगों ने आरोप लगाया, नितिन अग्रवाल कह रहे हैं, आपके ही यूपी सरकार में मंत्री हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये तो तुर्क वर्सेस पठान की लड़ाई, जिससे समाजवादी पार्टी तो इनकार कर रही है। वो कह रहे हैं बटेंगे तो कटेंगे नारा आप लोग देते हैं और बांट आप मुसलमानों को रहे हैं। बात सर्वे की है, आप उसको अलग एंगल पर लेकर जा रहे हैं।
पहले मेरे दोस्त का जवाब देता हूं। वे कह रहे हैं गुंडों की पार्टी। अरे गुंडों की पार्टी का खिताब तो समाजवादी पार्टी को मिलता रहा है। चाहे आर एल डी के नेता वो कहते थे जिस गाड़ी में लगा हो सपा का झंडा उसमें बैठा गुंडा, और मायावती जी कहती थी चढ़ गुंडों की छाती पर मोहर लगेगी हाथी पर। तो ये सारे तमगे तो समाजवादी पार्टी के लिए दे गए हैं। जहां तक रही मुद्दे की बात करते हैं, मुद्दे की बात अगर करते हैं, अखिलेश यादव कौन होते हैं ये डिसाइड करने वाले कि सर्वे कितनी बार होगा, कितने बजे होगा। नोटिस दिया गया, मस्जिद कमेटी की टीम थी, उसने रिसीव किया है, उसके बाद सर्वे पर हुआ। क्यों दंगा? दंगा इनके अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और इनके अपने विधायक बिना बुलाए उन्नीस तारीख को क्यों थे वहां पे, भीड़ के साथ क्यों गए वहां पे? इन्होंने दंगा प्लान किया और यही वजह है कि प्रशासन की जो एफ I R है उसमें भी इनका नाम है और इसी वजह से दोनों पक्ष आपस में हीरो बनने की कोशिश कर रहे थे। चाहे आप कहें तुर्क की बात कहें, चाहे पठान की बात करें कि कौन बहुत बड़ा हिमायती है मस्जिद का, इस चक्कर में दोनों लड़े और मरे। कोई गोली नहीं चली है, वो आपस में लड़े और आपस में लड़े हीरो बनने के चक्कर में। ये इनका अपना मामला है और कोई शहीद वहीद नहीं हुआ है, किसी को नहीं मारा गया है। जो गलती करेगा उसके ऊपर प्रशासन कार्रवाई करेगा। मुझे समझ में नहीं आता, समाजवादी पार्टी के लीडर ने एक बार भी ये नहीं कहा कि ये पत्थरबाज मुजरिम है। ये पत्थरबाज जो मुंह पे नकाब बांध करके घूम रहे थे, जो पत्थर चला रहे थे, जो ड्रोन से तस्वीरें आई हैं, छतों पर जो पत्थर जमा हुए थे, जो गोलियां चल रही थी, उस पर एक भी सवाल नहीं उठाया गया। हमेशा समाजवादी पार्टी आतंकियों के साथ, पत्थरबाजों के साथ, गुंडों के साथ, अपराधियों के साथ क्यों रहती है, ये समाजवादी पार्टी को सोचना है। वो केवल बीस परसेंट वोट की राजनीति के चक्कर में हिंदुओं को बांटो, मुसलमानों को जोड़ो, ये राजनीति करते आई है। अब जब मुसलमान बढ़ रहे हैं, बट रहे हैं, तो इनके पेट में दर्द हो रहा है। समस्या यहां पर केवल वोट बैंक की है।